अगर आपने एक बार ये रेसिपी ट्राई कर ली तो आप गाजर का हलवा खाना भूल जाओगे। तो बिल्कुल आसान रेसिपी होने वाली है। इसे आप एक हफ्ते फ्रिज में स्टोर करके भी खा सकते हो। अगर वीडियो थोड़ा भी पसंद आए तो please like, share and subscribe ज़रूर कीजिए। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। यहाँ पे मैंने ले लिए है गाजर। आप कोई भी गाजर ले सकते हो। यहाँ पे मैंने देसी गाजर ले लिए हैं जो ज़्यादा लाल नहीं होते हैं, और इन्हें आपको बारीक बारीक टुकड़ों में कट कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे मैं थोड़े से ड्राई फ्रूट्स को भिगो के रख दूँगी। तो चलिए आगे का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया है एक मिक्सर जार, उसमें मैं ऐड कर दूँगी जो मैंने गाजर को यहाँ पे कट किया था। यहाँ पे हमें बिल्कुल भी गाजर को न तो घिसना है, न तो हमें ज़्यादा कुछ भी प्रोसेस नहीं करना है, सिर्फ आसान रेसिपी है। इसे आपको पीसना है पल्स मोड पे। ये देखिए फ्रेंड, ऐसे ही आपको चलाते हुए पीस लेना है। एक बार अच्छी तरह से मैं इसे मिला लेती हूँ। बिल्कुल भी आपको पानी ऐड नहीं करना है, क्योंकि ये रेसिपी आप स्टोर करके भी खा सकते हो एक हफ्ते तक। ऐसे ही आपको पीस लेना है दरदरा सा। यहाँ पे मैंने ले ली है कढ़ाई। आप यहाँ पे नॉनस्टिक पैन का भी यूज़ कर सकते हो। उसमें ऐड कर दीजिए जो आपने ग्राइंड किया था गाजर का मिक्सचर, और अच्छी तरीके से इसे थोड़ी देर के लिए पकाना है। यहाँ पे जो मैंने ड्राई फ्रूट्स को भिगोया था उसे मैं छील लूँगी। ये देखिए फ्रेंड, बहुत आसान तरीके से छिलके उतर जाते हैं बादाम और पिस्ता के। तो यहाँ पे देखिए हमारा थोड़ा सा मिक्सचर ड्राई हो चुका है, अच्छी तरीके से भून चुका है। यहाँ पे ऐड करूँगी मैं वन फोर्थ Cup milk. Milk यहाँ पे आपको ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, ऐसे अच्छी तरीके से आपको मिला देना है। ये देखिए फ्रेंड, अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लीजिए। और यहाँ पे आपको ऐड करना है आपके टेस्ट के अनुसार शुगर। यहाँ पे मैंने वन फोर्थ Cup से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने ऐड किया था। ये देखिए, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही ऐड कीजिए यहाँ पे शुगर। यहाँ पे एक मैं सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स यूज़ करूँगी। एक पिंच के करीब जो खाने वाला हमारा कलर होता है, फूड कलर, जिसे हम बिरयानी में यूज़ करते हैं, उसे ऐड कीजिए। फिर देखिए आपका जो भी हलवा बना रहे हो आप, कोई भी रेसिपी हो गाजर की, वो बिल्कुल भी शॉप में जैसे होती है मिठाई वैसी ही लगेगी। तो यहाँ पे आप सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स ज़रूर यूज़ कीजिए, कलर ऐड कीजिए। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ऐड किया है इलायची का एसेंस। आप यहाँ पे इलायची पाउडर भी कूट के ऐड कर सकते हो दो पिंच के करीब। और यहाँ पे मैं ऊपर से ऐड करूँगी दो चम्मच के करीब घी। घी यहाँ पे मैंने ज़्यादा बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है। जैसे गाजर के हलवे में ज़्यादा घी होता है, यहाँ पे आपको ज़्यादा घी भी यूज़ नहीं करना है। और इसे आपको तब तक पकाना है जब तक कि थोड़ा सा घी रिलीज़ ना होने लगे।
ये देखिए फ्रेंड, और यहाँ पे अच्छी तरीके से पक चुका है, घी भी रिलीज़ हो चुका है। तो यहाँ पे मैं ऐड करूँगी ड्राई फ्रूट जो मैंने भिगो के रखा था, उन्हें मैंने पतले पतले स्लाइस में कट कर लिया है और थोड़े मैंने रख दिए हैं बाद में गार्निशिंग के लिए। जब ये मिक्सचर पूरी तरह से ड्राई होने लगे तब आप यहाँ पे गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दीजिए। अगर ये रेसिपी आपने एक बार ट्राई कर ली तो गाजर का हलवा हमेशा के लिए भूल जाओगे। तो इसे ज़रूर आप ट्राई कीजिए, बहुत ही आसान बनने वाली, ना तो हमने इसमें ज़्यादा घी का यूज़ किया और बहुत ही मिनिमम चीज़ों में बन जाने वाली है। नहीं तो गाजर का हलवा बनाने में हमें खोया, मावा, बहुत सी चीज़ों का यूज़ करना पड़ता है। ऊपर से मैंने थोड़े से गार्निश कर दिए बादाम और थोड़े से पिस्ते के साथ। तो चलिए मिलती हूँ मैं आपसे ऐसे ही अगले वीडियो में। वीडियो थोड़ा भी पसंद आता है तो please like, share and subscribe ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिए।